सर्दियाँ शुरू होते ही थकान महसूस होना, हड्डियों में दर्द, कमर दर्द, ये आम बात है। तो हम सर्दियों में स्पेशल लड्डू बनाते हैं। अपना अपना तरीका होता है लड्डू बनाने का। आज मैं आपको अपना तरीका बताऊंगी। इसी तरह से हम हर साल लड्डू बनाते हैं और पूरी सर्दियाँ इसका आनंद उठाते हैं। बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे। दो से तीन महीने भी ये लड्डू चलेंगे। फ्रिज में रखने की ज़रूरत नहीं है, रूम टेम्परेचर भी इसे आप रख सकते हैं। इस वीडियो में आपको एक केजी के साथ साथ फाइव केजी का भी मेजरमेंट मिल जाएगा। अगर आप इकट्ठे से लड्डू बनाना चाहते हैं, करीब करीब पाँच किलो के लड्डू भी अगर आप घर पे बनाना चाहते हैं तो उसका भी पूरा मेजरमेंट आपको इस वीडियो में मिलेगा। साथ ही साथ इस लड्डू में हम चीनी का बिल्कुल भी यूज़ नहीं करेंगे। और इसमें मैं आपको एक तरीका ये बताऊंगी कि जिससे ये लड्डू आप उपवास में भी खा सकेंगे। तो उसके लिए वीडियो को पूरा देखिए। तो सबसे पहले हम ड्राई फ्रूट्स देखेंगे। तो ड्राई फ्रूट्स में हमें सबसे पहले लेना है ड्राई कोकोनट। ड्राई कोकोनट ही लीजिए, आप डेसिकेटेड कोकोनट ले सकते हैं, लेकिन मैं आपको यहाँ पे ड्राई कोकोनट लेना ही सजेस्ट करूँगी, क्योंकि डेसिकेटेड कोकोनट में वो मॉइस्चर या वो ऑयल नहीं रहता है, पूरी तरह से वो ड्राई हो जाता है। तो इस तरह से आप ड्राई कोकोनट ले लीजिए। बादाम लिया है, ड्राई डेट्स या छुआरे भी इसे कहा जाता है, ये बिलावा, इसे मराठी में गोड़म्बी भी कहा जाता है। तो इसे लड्डू में ज़रूर से शामिल करना चाहिए। और यहाँ पे देखते हैं हम गुड़ लिया है हमने। सभी चीज़ों का परफेक्ट मेजरमेंट आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और बाइंडिंग के लिए यहाँ पे हमने गेहूं का आटा लिया है एक कटोरी, और 250 ग्राम ही घी लेना है, 250 ग्राम ही हमें यहाँ पे गुड़ लेना है, 250 ग्राम ही ड्राई फ्रूट्स लेने हैं, जैसे कि एक बादाम, काजू, दोनों को इक्वल क्वांटिटी में लेना है। और यहाँ पे सबसे मेन चीज़ होती है गोंद। गोंद के बगैर तो ये लड्डू अधूरे ही होते हैं, तो गोंद यहाँ पे ज़रूर से यूज कीजिए। हमने यहाँ पे 50 ग्राम गोंद लिया है। यहाँ पे देखिए, क्योंकि ये लड्डू मैं थोड़ी सी कम मात्रा में बना रही हूँ इसलिए मैंने वही मेजरमेंट दिखाया। लेकिन अगर आप इसे एक के जी के मेजरमेंट से या फाइव के जी के मेजरमेंट से बनाना चाहते हैं तो ये पूरा उसका मेजरमेंट है। तो चलिए सबसे पहले हम काजू को पीस लेते हैं। जी हाँ, हम सभी ड्राई फ्रूट्स को यहाँ पे पहले ही थोड़ा सा दरदरा पीस लेते हैं मिक्सी के जार में। देख सकते हैं थोड़ा सा साबुत आ गया तो मैं इसको फिर से ले लूँगी। जो बादाम पीसेंगे तो उसके साथ ये भी पीस जाएगा। कुछ लोग यहाँ पे क्या करते हैं, पहले ही काजू बादाम यानी कि जो कुछ हमने इसमें ड्राई फ्रूट्स लिए हैं उसे घी के साथ फ्राई करते हैं, लेकिन हम आज इसको पहले बारीक करेंगे, बाद में इसको भून लेंगे। तो इसका भी एक रीज़न है जो मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगी।
तो यहाँ पे लिया है हमने कोकोनट, जिसके छोटे छोटे पीसेस करके हम उसको भी मिक्सी के जार में पीस लेते हैं। कोकोनट को अगर आप चाहें तो कद्दूकस भी कर सकते हैं। और यहाँ पे ये छुआरे यानी कि खारे ये बहुत ही ज़्यादा हार्ड होती है तो इसे संभाल के मिक्सी के जार में पीस लीजिए। और यहाँ पे गोंद भी हम मिक्सी में थोड़ा सा दरदरा सा पीस लेते हैं। जी हाँ, गोंद को भी मिक्सी में पहले वैसे ही पीसना है, इसका भी रीज़न है। इस वीडियो में आपको बहुत से टिप्स मिलेंगे जिससे आपके लड्डू परफेक्ट ही बनेंगे। तो चलिए अब हम लड्डू बनाने के प्रोसेस में आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे पीसना तो हो गया, अब आई बारी इसको भूनने की। तो भूनने के लिए जितना हमने घी लिया है उसमें से सिर्फ एक चम्मच ही घी हमें कढ़ाई में डालना है, सिर्फ एक चम्मच, क्योंकि पहले हमें बहुत ही कम घी का यूज़ करना है, बाद में हमें घी को बचाना होता है, आखिर में उसका हमें काम आएगा। क्योंकि जब हम आटा भूनते हैं ना तो उस वक्त घी ज़्यादा लगता है और जब हम ड्राई फ्रूट्स भूनते हैं तो उसमें घी कम लगता है। और ख़ास बात यह है कि हमने ड्राई फ्रूट्स को बारीक पीस लिया है। जी हाँ, इसीलिए हमने ड्राई फ्रूट्स का पाउडर बनाया था ताकि घी कम लगे, है ना। आसान और काम की ट्रिक। जब भी आप ये लड्डू बनाएंगे तो सभी ड्राई फ्रूट्स को थोड़ा सा दरदरा सा पीस लीजिए। अगर आपके घर में बड़े बुज़ुर्ग हैं तो आप इस ड्राई फ्रूट्स को महीन पीस सकते हैं, यानी कि इसका पाउडर बना सकते हैं ताकि उनको खाने में कोई दिक्कत ना आए। नहीं तो आप इसमें से थोड़े-थोड़े चंक रहने दीजिए ताकि ड्राई फ्रूट जब मुंह में आते खाते वक्त बड़े अच्छे लगते हैं। तो देख सकते हैं एक चम्मच घी में हमने सभी ड्राई फ्रूट्स को अच्छे से भून लिया है। एक साथ ही भुना था हमने सभी ड्राई फ्रूट्स को, जैसे कोकोनट, छुआरे, काजू, बादाम, गोड़म्बी, सभी को एक साथ ही भुना था। तो क्या करेंगे, एक बड़ी सी परात में उसको हमने डाल दिया है और उसके ऊपर एक लेयर लगा देंगे गुड़ की। जी हाँ, ऐसे करने से लड्डू में बाइंडिंग बड़ी अच्छी आती है और हमारा गुड़ मेल्ट होने लगता है। तो फिर से एक चम्मच घी कढ़ाई में हमने डाल दिया है, सेम कढ़ाई का यूज़ करना है। और अब इसमें हम फ्राई करेंगे गोंद। तो गोंद को फ्राई करने के लिए घी हमें अच्छा खासा गरम चाहिए। गोंद को फ्राई करते वक्त बड़ी दिक्कत आती है कि गोंद अंदर तक फ्राई नहीं होता, अंदर तक वो कच्चा कच्चा सा रहता है, तब वो लड्डू में जब दांत में चिपकने लगता है जब हम लड्डू खाते हैं। तो इस तरह से अगर पाउडर बनाएंगे ना तो ये अंदर तक फ्राई हो जाएगा, क्योंकि क्योंकि इसमें कच्चा रहने का तो चांस ही नहीं है और बहुत ही कम घी में ये फ्राई हो चुका है। देख सकते हैं आप, आपको इस वक्त लग रहा होगा कि चिपक गया है, नहीं, ये ठंडा होने के बाद बहुत ही क्रिस्पी हम हाथ से इसको तोड़ पाएंगे। अभी ये गर्म है तो इस वक्त इसको छूना नहीं है। ऊपर से एक लेयर हमने गुड़ की डाल दी है। तो चलिए अब हम इसके ऊपर भून लेते हैं खसखस। जी हाँ, इसको पपी सीड्स भी कहा जाता है। ये ऑप्शनल होते हैं इस लड्डू में, लेकिन ज़रूर से डाल दीजिएगा क्योंकि ये हमारे सेहत के लिए बहुत ही ख़ास होते हैं। कुछ लोग इसे डालना पसंद करते हैं, कुछ लोग नहीं डालते हैं, इसलिए मैंने इसको पहले नहीं दिखाया था, लेकिन आप इसमें ज़रूर से डाल दीजिए। एक टेबल स्पून ही डाल देना है। पपी सीड्स हमारी आँखों की रोशनी के लिए, यादाश्त बढ़ाने के लिए बहुत ही कारगर होते हैं। इससे बहुत से बेनिफिट्स है, आप गूगल कर सकते हैं। थोड़े से घी में फ्राई हो जाएंगे, बहुत ही जल्दी फ्राई हो जाते हैं, तो उसे भी हमने निकाल लिया है। तो चलिए अब हम इसमें दो चम्मच घी डाल देते हैं, क्योंकि अब बारी है गेहूं का आटा पीसने की। यहाँ पे देख सकते हैं आप, अगर आप ये लड्डू व्रत में खाना चाहते हैं तो गेहूं के आटे की जगह आप सिंगाड़े का आटा या वरई का आटा या साबूदाना का आटा भी डाल सकते हैं। सिंगाड़े का आटा डालेंगे तो बहुत ही बढ़िया रहेगा, ताकि आप इसे व्रत में भी खा सकेंगे। आज हमने गेहूं के आटे का यूज़ किया है और यहाँ पे हमें करीब करीब सौ ग्राम ही गेहूं का आटा लेना है। सिर्फ ये बाइंडिंग का काम करेगा। अब आप बोलेंगे तो आपने मेजरमेंट तो एक के जी का बताया है, फाइव के जी का बताया है, लेकिन आपने क्वांटिटी कम ली है। जी हाँ, मैंने क्वांटिटी कम ली है क्योंकि मैं कम मात्रा में लड्डू बनाऊंगी, क्योंकि मेरे दो रेसिपी चैनल है, मुझे दो तरह के दो रेसिपीज़ बनानी होती है, तो ढेर सारे लड्डू घर पर बने जाते हैं, इसलिए मैंने थोड़े से कम बनाए हैं। आप समझ सकते हैं इस बात को। लेकिन मैंने मेजरमेंट जो आपको बताया ना वो परफेक्ट है, एक के जी के लिए और फाइव के जी के लिए भी। अगर आप मेरी तरह थोड़े-थोड़े लड्डू घर पर बनाते हैं, जैसे कि मेरे इस पूरी सामग्री से बीस से पच्चीस लड्डू बने थे, तो इतनी क्वांटिटी आप ले सकते हैं जितनी मैंने आपको वीडियो में दिखाई है। थोड़ा-थोड़ा घी डालकर हमने पूरे गेहूं के आटे को भून लिया है। एकदम से घी नहीं डालते हैं गेहूं का आटा भूनते वक्त भी। गेहूं का आटे में थोड़ा सा घी डाल दीजिए, भून लीजिए। बाद में एक चम्मच घी डाल दीजिए, भून लीजिए। इतना भूनना है हमें कि इसका अरोमा, इसका जो फ्लेवर होता है ना, हमारी पूरी किचन में ऐसे उभर के आना चाहिए, जैसे सबको पता चले कि जी हाँ, आज घर में लड्डू बन रहे हैं। और इसका कलर भी आप देख सकते हैं चेंज हो चुका है। तो देख सकते हैं इसको मैंने करीब करीब सात से आठ मिनट लो फ्लेम पर अच्छे से इसको भून लिया है, ताकि गेहूं के आटे का कच्चापन इसमें नहीं रहना चाहिए। अच्छे से गेहूं घी के साथ ये भूनना चाहिए। तो इस बात का आप ध्यान दीजिए। इस वक्त बहुत ही गर्म होता है तो हाथ से छूने की ज़रा भी कोशिश नहीं कर दीजिए, क्योंकि हाथ जल सकता है। मुझे भी इस वक्त बहुत गर्म लग रहा है, क्योंकि गेहूं के आटे में घी है ढेर सारा और गर्म घी का चटका बहुत ही ज़्यादा लग जाता है। तो हम क्या करेंगे, जो हमने गोंद इसमें डाल दिया था ना, उसे तोड़ेंगे। बड़ी आसानी से टूट जाता है।
और बचा खुचा सारा गुड़ भी इसमें डाल देते हैं। गुड़ की थोड़ी सी मात्रा आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा मीठा पसंद है तो आप थोड़ा सा गुड़ बढ़ा दीजिए। हमने जितना गेहूं का आटा लिया था उतना ही गुड़ लिया था। और उसमें डाल दिया है एक चम्मच इलायची का पाउडर, थोड़ा सा फ्रेश जायफल इसमें हम डाल देंगे, जिसे नटमग भी कहा जाता है। जायफल इसमें ज़रूर से डाल दीजिए, ये पाचक का काम करता है। मिला दे सभी को, अच्छे से मिलाइएगा ताकि ये सभी एक दूसरे के साथ अच्छे से बाइंड हो जाए। थोड़ा सा ठंडा होने के बाद हम इसको हाथ से ही मिलाएंगे क्योंकि गेहूं का आटा गर्म होता है, जैसे मैंने आपको पहले बताया। देख सकते हैं छूने लायक हो गया। इसे पूरी तरह से ठंडा नहीं होना दीजिए, तुरंत ही इसके लड्डू बनाइए, कोई दिक्कत नहीं आएगी क्योंकि इसमें घी का परफेक्ट मेजरमेंट है, परफेक्ट प्रमाण से हमने इसमें घी डाला है तो बड़ी आसानी से लड्डू बन रहा है। देख सकते हैं आप। अगर किसी वश आपके लड्डू अच्छे से नहीं बन रहे हैं या आपने ड्राई फ्रूट्स को थोड़ा ज़्यादा ही दरदरा बना दिया तो आप इसमें क्या कर दीजिए, थोड़ा सा घी अलग से गर्म करिए और इसमें डाल दीजिए और तुरंत लड्डू बनाइए। देख सकते हैं कितना बढ़िया परफेक्ट लड्डू बनकर तैयार हो गया है। लड्डू की साइज़ यहाँ पे आप देख सकते हैं, मीडियम साइज़ का लड्डू है। तो इस सामग्री से मेरे 20 से 25 लड्डू बने थे। तो चलिए इस तरह से हम बाकी सारे लड्डू बनाकर तैयार कर लेते हैं। अगर आपको एक साइज़ के ही लड्डू बनाने हैं तो आप कोई भी कटोरी ले लीजिए, उसी से ही ये मिश्रण ले लीजिए हाथ पर और लड्डू जमा लीजिए, तो आपके एक साइज़ के ही लड्डू बनकर तैयार हो जाएंगे। इस लड्डू को आप एक बार बनाइए और पूरी सर्दियाँ इसका आनंद लीजिए। एक लड्डू रोज़ सुबह खाने से हमारी 100 से ज़्यादा बीमारियाँ दूर हो जाएगी। ये सिर्फ बताने के लिए नहीं है, जी हाँ ऐसा ही होता है क्योंकि इसमें कितने गुणधर्म हैं आपने देखा ही। जो हमने इसमें इंग्रेडिएंट यूज़ किए हैं उसके बेनिफिट्स आप गूगल कर सकते हैं, आपको पता लगेगा। तो आशा करती हूँ कि लड्डू बनाने के लिए जो भी ट्रिक या टिप्स चाहिए वो मैंने पूरे क्लियर कर दी है। लेकिन जब भी आपको कोई भी दिक्कत आए लड्डू बनाते वक्त तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछ सकते हैं। तो इस तरह से लड्डू इस सर्दियों में ज़रूर बनाइए और अपनी सेहत का ध्यान रखिए। मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक नमस्कार।